Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग Musician Related Awards के क्वेश्चन देखने वाले हैं यहाँ पर, क्योंकि SSC CGL 2024 के एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन आ रहा है। तो जितने भी नेक्स्ट SHIFT वाले हैं उनको जो है इस टॉपिक को अच्छे से रिवाइज करके जाना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले हम देखेंगे भीमसेन जोशी को। ओके, तो भीमसेन जोशी को कौन-कौन से इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मिले हैं। देखिए, जितने भी म्यूजिशियन होते हैं या कोई डांसर्स होते हैं उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हो जाता है वो पद्म से रिलेटेड अवार्ड, चाहे वो पद्म श्री हो, पद्म विभूषण हो या पद्म भूषण हो। और अगर किसी को भारत रत्न मिला है तब तो और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। उसके अलावा संगीत नाटक अकादमी जो अवार्ड होता है, ये सब जो अवार्ड मिलते हैं वही सब एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पर देखिए भीमसेन जोशी को भारत रत्न भी मिला है 2009 में, ठीक है। तो भारत रत्न के अलावा पद्म श्री, पद्म भूषण, संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप अवार्ड, पद्म विभूषण, महाराष्ट्र भूषण, कर्नाटक रत्न, ये सारे अवार्ड्स जो हैं किसको मिले हैं? भीमसेन जोशी को मिले हैं। और ये जाने जाते हैं ख्याल फॉर्म ऑफ सिंगिंग के लिए। नेक्स्ट देखिए हरि प्रसाद चौरसिया। अब ये जो हरि प्रसाद चौरसिया है ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो आप कहेंगे बांसुरी बजाते हैं। ओके, अब हरि प्रसाद चौरसिया को कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मिला है? तो संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला है 1984 में, कोणार्क सम्मान मिला है 1992 में, पद्म भूषण मिला है 1992 में, यश भारती सम्मान मिला है 1994 में और पद्म विभूषण मिला है 2000 में। अब एग्जाम के लिए कौन सा इंपॉर्टेंट अवार्ड हो गया? तो वो हो गया संगीत नाटक अकादमी अवार्ड, पद्म भूषण अवार्ड और पद्म विभूषण अवार्ड हो गया। नेक्स्ट देखिए ब्रजभूषण काबरा। अब ये जो ब्रजभूषण काबरा है ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो आप कहेंगे गिटार बजाते हैं। और इनको देखिए संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला है 2005 में। ओके, और ब्रजभूषण काबरा वो पहले ऐसे इंडियन म्यूजिशियन हैं जो प्ले किए हैं राग ऑन गिटार, ठीक है, गिटार पे राग प्ले किए हैं। नेक्स्ट देखिए शिव कुमार शर्मा। अब शिव कुमार शर्मा कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो आप कहेंगे संतूर बजाते हैं, ठीक है। और इनको कौन सा अवार्ड मिला? संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला 1986 में, पद्म श्री मिला 1991 में, पद्म भूषण विभूषण मिला इनको 2001 में। और इनका जो बेटा है राहुल, वो 13 साल की उम्र से ही संतूर बजाना स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो ये सब आप याद रखेंगे। उसके बाद देखिए अप्पा जलगांवकर। अप्पा जलगांवकर कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो आप कहेंगे हारमोनियम बजाते हैं। अब ये जो इंस्ट्रूमेंट आप देख रहे हैं ये हारमोनियम ही है, ओके। और इनको संगीत नाटक अकादमी अवार्ड जो है ये मिला है 2000 में।
नेक्स्ट है भजन सपोरी। भजन सपोरी कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो आप कहेंगे संतूर बजाते हैं, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ना भजन सपोरी को, ये क्या बजा रहे हैं? संतूर बजा रहे हैं। और इनको संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 1992 में मिला है, पद्म श्री 2004 में मिला है। ओके, ये इंपॉर्टेंट अवार्ड है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट देखिए राम नारायण। ओके, राम नारायण जो है ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? सारंगी बजाते हैं। अब ये देखिए, ये है राम नारायण और इनको पद्म श्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, संगीत नाटक अकादमी अवार्ड, ये सारे इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मिल चुका है राम नारायण को। तो आपको इनका ईयर सब याद रखना है कि इनको पद्म श्री 1976 में मिला, पद्म भूषण जो है 1991 में मिला, पद्म विभूषण इनको 2005 में मिला और संगीत नाटक अकादमी अवार्ड इनको 1975 में मिला था। उसके बाद है अलाउद्दीन खान। अब ये जो अलाउद्दीन खान है ये सरोद प्लेयर हैं। Okay, Alauddin Khan also known as Baba Alauddin Khan was an Indian sarod player. Sarod बजाते हैं। इनको पद्म भूषण मिला है 1958 में, पद्म विभूषण मिला है 1971 में, संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला है 1954 में। और अलाउद्दीन खान सन्स अली अकबर खान और डॉटर जो है अन्नपूर्णा देवी है। तो ये जो अली अकबर खान है ये अलाउद्दीन खान के बेटे ही हैं और अन्नपूर्णा देवी जो कि सुर बहार बजाती हैं ये भी अलाउद्दीन खान की बेटी हैं। नेक्स्ट है अली अकबर खान। ओके, अली अकबर खान जो है ये किस घराने से हैं? तो मेहर घराने से हैं और ये सरोद बजाते हैं। ओके, तो अली अकबर खान अलाउद्दीन खान के बेटे हैं और ये सरोद बजाते थे। इनका बेटा भी अली अकबर खान, वो भी सरोद बजाते हैं। ओके, और इनको पद्म भूषण 1967 में मिला, पद्म विभूषण 1989 में मिला और संगीत नाटक अकादमी अवार्ड इनको 1963 में मिला था। नेक्स्ट है बिस्मिल्लाह खान। अब देखिए बिस्मिल्लाह खान काफी फेमस हैं ये, क्योंकि ये सहनाई बजाते हैं। ओके, जितनी भी शादी पार्टी होती है उसमें जो सहनाई आप सुनते होंगे वो बिस्मिल्लाह खान की होती है मैक्सिमम। इनको देखिए भारत रत्न मिल चुका है 2001 में, पद्म विभूषण मिला है 1980 में, पद्म भूषण मिला है 1968 में, पद्म श्री मिला है 1961 में, संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला है 1956 में। तो ये आपको ध्यान रखना है। रविशंकर को देखिए, रविशंकर जो है ये भी सितार बजाते हैं और ये जो है इनकी जो शादी थी वो अलाउद्दीन खान की जो बेटी थी अन्नपूर्णा खान उनके साथ हुआ था। ओके, और इनकी एक डॉटर भी है अनुष्का शंकर। और रविशंकर को जो है भारत रत्न मिल चुका है 1999 में, पद्म विभूषण 1981 में, पद्म भूषण 1967 में, संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 1962 में, संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप अवार्ड 1975 में, रमन मैग्सेसे अवार्ड 1992 में मिला है रविशंकर जी को। फिर देखिए जाकिर हुसैन, जाकिर हुसैन जो है ये तबला बजाते हैं और ये एल्डेस्ट सन है, सबसे बड़े बेटे हैं अल्लाह रखा के। ओके, और अल्लाह रखा भी जो है वो तबला बजाते हैं। और जाकिर हुसैन को जो है पद्म श्री मिला है 1988 में, पद्म भूषण मिला है 2002 में और पद्म विभूषण मिला है इनको 2023 में। पिछले ही साल इनको पद्म विभूषण में मिला था।
और 8 फरवरी 2009 में इनको फिफ्टी फर्स्ट ग्रैमी अवार्ड भी मिला था। और ये यंगेस्ट म्यूजिशियन है जिनको रिसीव्ड हुआ था पद्म भूषण इन 2002। नेक्स्ट है अल्लाह रखा। अल्लाह रखा भी क्या बजाते हैं? तबला बजाते हैं। और इनको देखिए पद्म श्री मिला है नाइनटीन नाइनटी, 1977 में, संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला है 1982 में। ओके, नेक्स्ट है एम एस सुब्बुलक्ष्मी। अब एम एस सुब्बुलक्ष्मी काफी फेमस हैं क्योंकि ये पहली ऐसी म्यूजिशियन है जिनको भारत रत्न के अलावा रमन मैग्सेसे अवार्ड भी मिला था। ओके, तो ये she was the first musician ever to be awarded the Bharat Ratna and India's highest civilian honour and the first Indian musician to receive Ramon Magsaysay award. तो भारत रत्न ये पहली म्यूजिशियन है जिनको मिला और रमन मैग्सेसे अवार्ड ये पहली म्यूजिशियन है जिनको मिला। तो देखिए इनको पद्म भूषण मिला 1954 में, संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला 1956 में, संगीता कलानिधि अवार्ड मिला 1968 में, रमन मैग्सेसे अवार्ड मिला 1974 में, पद्म विभूषण मिला इनको 1975 में, कालिदास सम्मान इनको 1988 में मिला, भारत रत्न इनको 1998 में मिला। ठीक है, अब देखिए M S Gopal Krishnan, M S Gopal Krishnan जो हैं ये वायलिन बजाते हैं, ठीक है, वायलिनिस्ट हैं ये, और इनको पद्म श्री मिला 1975 में। उसके अलावा जो है कलाईमणि अवार्ड इनको मिला 1978 में, केरला संगीता नाटक अकादमी अवार्ड मिला 1979 में, संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला 1982 में, पद्म भूषण इनको 2012 में मिला था। उसके अलावा जिया मोहिद्दीन दागर जो हैं ये रुद्र वीणा बजाते हैं, ओके, और इनको संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 1981 में मिला था। असद अली खान ये रुद्र वीणा बजाते हैं, इनको संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 1977 में मिला। पद्म भूषण जो है इनको 2008 में मिला था असद अली खान को। टी एच विनायकरम को जो है इनको देखिए ये घटम है, इनको गॉड ऑफ घटम भी कहा जाता है और इनको पद्म श्री 2002 में मिला। 2012 में इनको संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप मिला और 2014 में इनको पद्म भूषण मिला था टी एच विनायकरम को। यू श्रीनिवास की बात करें तो ये मैंडोलिन बजाते हैं, इनको पद्म श्री जो है 1998 में मिला और 2009 में इनको संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला। अब देखिए संगीत नाटक अकादमी अवार्ड जो है जो लोग, अ, रुद्र वीणा बीना ये सब बजाते हैं उनको कब मिला, तो देखिए दबीर खान, दबीर खान जो है इनको 1969 में संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला। असद अली खान को 1977 में मिला संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। जिया मोहिद्दीन दागर को 1981 में मिला संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। पंडित गोपाल कृष्णन को 1994 में मिला संगीत नाटक अकादमी अवार्ड और बहाउद्दीन दागर को 2012 में मिला था संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। ठीक है, फिर देखिए गिटार बजाने वाले जो ब-, ब्रिजभूषण काबरा हैं इनको 2005 में मिला था संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। अप्पा जलगांवकर जो कि हारमोनियम बजाते हैं इनको 2000 में मिला संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। तुलसीदास वसंत बोरकर को 2005 में मिला था संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। अब देखिए एक क्वेश्चन है कि संगीता शंकर को किस वर्ष क्या, किस संगीत वाद्य यंत्र बजाने में उनके योगदान के लिए संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो ये जो संगीता शंकर हैं उनको किस वाद्य यंत्र बजाने के लिए संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 2021 में मिला था? तो आप कहेंगे वायलिन बजाने के लिए, ठीक है, वायलिन बजाती थी ये। अब देखिए सरोद के वो म्यूजिशियन जिनको संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिला है, तो अलाउद्दीन खान हो गए, इनको 1952 में मिला। हाफिज अली खान को 1953 में मिला संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। अली अकबर खान को 1963 में मिला संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। अमजद अली खान को 1989 में मिला संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। बुद्धदेव दास गुप्ता को 1993 में मिला संगीत नाटक अकादमी अवार्ड और तेजेंद्र मजुमदार को 2018 में मिला था संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। ये सभी लोग सरोद बजाते हैं। अब एक क्वेश्चन है कि मोहन वीणा वादक पंडित विश्व मोहन भट्ट ने वर्ष डैश में ग्रैमी पुरस्कार जीता, ठीक है। तो मोहन वीणा प्लेयर हैं पंडित विश्व मोहन भट्ट, इनको ग्रैमी अवार्ड किस ईयर मिला था? तो 1994 में मिला था ग्रैमी अवार्ड। लता मंगेशकर, वो देखिए लता मंगेशकर लेजेंडरी सिंगर हैं, इनको पद्म भूषण 1969 में मिला, दादा साहेब फाल्के अवार्ड 1989 में मिला, महाराष्ट्र भूषण 1997 में मिला, पद्म विभूषण 1999 में मिला, भारत रत्न भी इनको मिल चुका है 2001 में, और officer of the national order of the legion of honour इनको 2006 में मिला था लता मंगेशकर जी को। अब एक क्वेश्चन है कि the Carnatic classical vocalist and first ever musician to receive the Bharat Ratna award also known as queen of songs is dash. तो वो कौन है पहली म्यूजिशियन जिनको भारत रत्न मिला था? तो आप कहेंगे एम एस सुब्बुलक्ष्मी। तो इस तरीके से हम लोगों ने ये जो टॉपिक है Musician Related Awards को यहाँ पर रिवाइज कर लिया है। बाकी और भी जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं आप कमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आप लोग भी जो है एनालिसिस जो है मुझसे ज़्यादा देख रहे होंगे, तो आप लोग भी कमेंट करके बताएंगे कि हाँ इस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए, तो वो बनता रहेगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।